हेलो एवरीवन, बहुत सारा welcome करती हूँ आप सभी का sky wings triple two channel के ऊपर। I hope आप सभी बहुत ज़्यादा खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने सोल पर्पस को पूरा कर रहे होंगे। गाइस, आजकल सबकी एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो सॉल्व नहीं हो पा रही और दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। जितने ज़्यादा फ्रेंड सर्कल, रिश्तेदार बढ़ रहे हैं, उतनी ही ज़्यादा ये प्रॉब्लम बढ़ रही है। आप किसी ना किसी को अपने कमाए हुए मेहनत के पैसे दे देते हो और सामने वाला लौटाना ही नहीं चाहता है। इस प्रॉब्लम का सलूशन कैसे मिलेगा, आपको इस वीडियो में मिलेगा। तो मैं लेके आ गई हूँ बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही पावरफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल, अमेजिंग technique के वीडियो, जिसको करने के बाद डेफिनेटली जिसने भी आपके पैसे लिए होंगे गाइस, हाथ जोड़ के वापस करेगा, इसकी गारंटी है। हाँ, बट उससे पहले ये कहना चाहूँगी कि जब ये technique आप कर रहे हैं ना, बिलीव सिस्टम को एकदम स्ट्रॉन्ग रखिए, मतलब फुल फेथ के साथ ये technique आपको करनी है। मन में ये थॉट नहीं रखना है कि होगा कि नहीं होगा, वो मेरे पैसे लौटाएगा कि नहीं लौटाएगा। आपको शक वाली कंडीशन में सोचना ही नहीं है कुछ भी। आप जो भी सोचो फुल फेथ के साथ सोचो कि ये technique मैं कर रही हूँ और वो इंसान पैसे लौटाएगा ही लौटाएगा, इसमें कोई शक नहीं है। अगर आप इस तरह से करते हैं तो मैं गारंटी लेती हूँ कि ये technique शुरू करने के साथ ही या तो उस इंसान के पास अगर पैसे नहीं होंगे, अगर वो मजबूरी में पैसे नहीं लौटा रहा है, तब तो वो धीरे धीरे करके लौटाएगा। और अगर उसके पास पैसे हैं, वो जानबूझ के फ़ायदा उठा रहा है, आपके पैसे नहीं लौटा रहा है, आपको प्रॉब्लम में डाल रहा है, तो वो हाथ जोड़ के पैसे देगा आपका, इसकी गारंटी मैं लेती हूँ। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, तो सबसे पहले आपको अपना घर साफ़ करना है, क्योंकि अगर आपके घर में निगेटिविटी रहती है तो कहीं ना कहीं से आपका लॉस जाता है। चाहे तो आपकी हेल्थ डाउन हो जाएगी, चाहे तो आपका मनी कोई लेके नहीं देगा, या फिर कुछ और, बट जो भी होगा ना उसमें आपका मनी का लॉस होना ज़रूरी है, क्योंकि निगेटिविटी घर में रहती है तो उससे लक्ष्मी घर से बाहर जाती हैं, यानी लक्ष्मी का वास ख़त्म होता है। तो सबसे पहले आपका जो भी रूम है, आपको लग रहा है कि उसमें पहले के सामान पड़े हुए हैं, टूटे हुए जूते चप्पल हैं घर में बहुत ज़्यादा, उसको आपको घर से बाहर फेंक देना है। एक चीज़ और याद रखना है कि अगर आप अपने घर से पुराने पुराने सामान रखें और उसको फेंक रहे हैं तो न्यू मून के दिन ही फेंकें, बहुत बेहतर रहता है। न्यू मून के दिन घर से गंदे सामान निकालने से घर में पॉजिटिविटी आती है। इसलिए कोशिश करें कि कैलेंडर फेंकने से पहले एक बार कैलेंडर देख लें कि अमावस्या किस दिन है, यानी न्यू मून किस डे को पड़ रहा है, तो उसी दिन आपको सारे कचरे फेंकने हैं, अपने रूम बहुत अच्छे से क्लीन करने हैं।
क्लीन करके धूप ज़रूर दिखा देना है। धूप दिखाइए, हुमाद दिखाइए। अगरबत्ती मैं अवॉइड करती हूँ गाइस, इसलिए कि उसमें बास होता है, तो आपको अगरबत्ती नहीं दिखाना है। वैसे आपकी मर्ज़ी है, उसकी भी स्मेल अच्छी होती है, बट मैं सजेस्ट करती हूँ धूप, कपूर या हुमाद। वो जो लकड़ी आती है हवन वाली, आप वो जला सकते हैं, धूप जला सकते हैं, कपूर जला सकते हैं। अगर ये भी नहीं है तो उपला होता है, उसको जला के और उसके ऊपर लौंग या इलायची जला के पूरे घर में घुमा दीजिए, उससे भी बहुत अच्छी वाइब्रेशन हो जाती है घर के। तो ये है आपकी पहली प्रॉब्लम जिसका सलूशन मैंने बता दिया। यहाँ से शुरू होती है आपके घर में पॉजिटिविटी आना। अब आपको क्या करना है, याद करना है कि क्या आपने भी किसी के साथ ऐसा किया था। गाइज़, अगर आपने किसी के साथ बुरा किया है ना, तो वो आपका कर्मा क्रिएट हो गया है और वो कहीं ना कहीं से निकलना ही है। तो अगर आपने किसी के साथ ऐसा धोखाधड़ी किया है और फिर आपके साथ हो रहा है तो डोंट वरी, वो तो होना ही है। बट हाँ, उसके लिए भी ये technique बहुत ज़्यादा काम करती है, आपके कर्मा को क्लियर करेगी और आपको आपके पैसे वापस दिलाएगी। तीसरी चीज़ कि अगर आपने किसी के साथ ऐसा किया नहीं है, अनजाने में हो गया है, फिर भी वो कर्मा ही बनता है, फिर भी आपको वो भुगतना पड़ेगा। तो किसी भी तरह से आपसे अगर ये गलती हुई है, अगर इस जन्म में नहीं हुई है, पहले जन्म में हुई है, तो वो भी आपका ही कर्मा है, वो भी इस जन्म में क्लियर हो रहा है। तो इसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगर कर्मा क्लियर हो रहा है, डोंट वरी, होने दीजिए। आप अपने तरफ से बेस्ट दीजिए, पॉजिटिव कीजिए हर कुछ, कि आपका जो भी कर्मा है वो क्लियर हो जाए और नेक्स्ट आपके साथ जो भी हो ना वो बेहतर से बेहतरीन होते जाए। अब आपको क्या करना है, अगर आपने किसी के साथ कुछ गलत किया है तो उसके लिए तो आपको सबसे पहले दिल से अपनी आंखें बंद करके उस इंसान से सॉरी बोलनी है। मैं नहीं कह रही कि आप उसके सामने जाके हाथ जोड़िए, गिड़गिड़ाइए, पैरों पे पड़िए, नो। इससे ना तो वो इंसान हो सकता है कि माफ़ कर भी दे, लेकिन आपको कहीं ना कहीं इंसल्ट फील होगी। तो अगर आपको अच्छा लगेगा किसी के सामने जाके सॉरी बोलने में तो डेफिनेटली बोल सकते हैं, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, क्योंकि सॉरी फील करना ही इंसान को सही बना देता है। अगर आप किसी के लिए सॉरी फील कर रहे हैं कि आपने उसके साथ गलत करा है, तो वहीं पे आप भगवान का जगह ले सकते हैं, क्योंकि इंसान के अंदर ही भगवान बसते हैं। एक गलती और है जो हम सभी किया करते हैं, मैं भी पहले किया करती थी। हम लोग पैसे की इज़्ज़त नहीं करते हैं। हमेशा इंसानों से जब भी आप बात करते हैं तो आप सामने वाले से यही बोलते हैं कि तेरे सामने पैसे की कोई वैल्यू नहीं है। क्यों नहीं है?
हर चीज़ की वैल्यू सेम होती है और ये चीज़ हम सभी को समझनी होगी। आप सोचो कि क्या आपके पास सिर्फ इंसान रहे, पैसे ना रहे तो आप ज़िंदा रह जाओगे? नहीं रहोगे, क्योंकि आज की डेट में पैसे से ही आपको हर कुछ, खाना पीना, जीना, पहनना, चलना, सारा कुछ पैसे से ही करना है। तो कैसे आप लोग बोल देते हो कि तेरे सामने पैसे की कोई वैल्यू नहीं है? वहाँ पे क्या होता है कि लक्ष्मी माता जो धन स्वरूपा है वो नाराज़ होती हैं कि आप एक इंसान की जगह पे मुझे रख रहे हो, रख के मेरी वैल्यू कम कर रहे हो, मेरी वैल्यू घटा रहे हो, मेरी इंसल्ट कर रहे हो और फिर भी चाहते हो कि मैं आपके पास रहूँ, तो कभी नहीं रहेगा। ऐसे ही पैसे आपके पास से चला जाएगा, क्योंकि आप पैसे की इंसल्ट कर रहे हो। तो अगर आप भी ऐसा करते हैं तो सबसे पहले पैसे की इज़्ज़त करना सीखिए, रिस्पेक्ट करना सीखिए। और ऐसा आपने बार बार बोला है तो आपको पैसे से भी सॉरी बोलना है। इसके लिए क्या करना है, आपको एक दस, पाँच, बीस, आपको जैसा नोट मिले, दो हज़ार का, पाँच सौ का, वो डजेंट मैटर, वो आपकी मर्ज़ी, आपको जो नोट प्यारा लगे, अच्छा लगे। नोट सारे ही प्यारे होते हैं क्योंकि सब में लक्ष्मी जी का वास होता है। आपको नोट लेके और रोज़ उसको सॉरी बोलना है। उसको जैसे आप अपने बच्चे को, भाई को, बहन को, पत्नी को, माँ बाप, किसी को भी प्यार से जैसे हम सहलाते हैं, उसी तरह से सहला सहला के सॉरी बोलना है। फील करना है, फील करना है कि आपने कितनी बड़ी गलती करी है और उस चीज़ के लिए आपको कैसे सॉरी बोलना है, ये आपसे बेहतर कोई नहीं जानता। आपको विजुलाइज़ करना है कि आपने कितना बड़ा गलती करा है लक्ष्मी माता के साथ और उसके लिए आपको सॉरी फील करनी है। और आंखें बंद करके या आंखें खोल के बस नोट हाथ में रखे रहिए, उसको सहलाते रहिए और जितना बार हो सके, 21 बार, 108 बार, जितना बार हो सके आप सॉरी ज़रूर बोलिएगा। इस इससे आपका जो भी कर्मा क्रिएट हुआ होगा वो धीरे धीरे करके क्लियर हो जाएगा। और सिर्फ आज के लिए नहीं, फुल लाइफ के लिए, जितने दिनों की आपकी ज़िंदगी है, पूरी लाइफ के लिए आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। लक्ष्मी माता इस तरह से खुश होंगी कि हमेशा हमेशा के लिए आपके घर में आके विराजमान हो जाएंगी। अगर इतना करने के बाद भी आपको लगता है कि आपका कर्मा क्लियर नहीं हुआ है, आपसे इससे भी बड़ी गलती हुई है या फिर गलती नहीं हुई है, आपको याद नहीं है, पिछले जन्म का कर्मा है, उसके लिए आप गरीबों में दान दे सकते हैं। जो बहुत ज़्यादा गरीब है, भिखारी है, जिसको लग रहा है आपको कि उसको भोजन की आवश्यकता है, उसे आप भोजन करा सकते हैं। इससे आपका कर्मा क्लियर हो जाएगा।
अगर आप गरीबों में दान नहीं दे सकते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपके घर के छत पे, आपके दरवाजे पे बहुत सारे बर्ड्स आते होंगे, आप बहुत सारी चिड़िया आते होंगे, उनके लिए आप खाना दे सकते हैं, छोटे से बर्तन में पानी दे सकते हैं, उससे आपका कर्मा बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो ये रहा जो भी आपसे गलतियाँ हुई होंगी पहले जन्म में या इस जन्म में कुछ भी आपने कर्मा क्रिएट किया होगा, तो इन सारी चीज़ों को करने से आपका कर्मा क्लियर हो जाएगा। तो अब हम बात कर लेंगे कि वो कौन सा मंत्र है, वो कौन सी technique है जिसको करने से आपके पैसे, जिसने भी आपके पैसे लिए हुए हैं उधार या फिर आपसे चल कर के मांगा और फिर ना देने का नियत बना लिया, वो आपके पैसे वापस कैसे देगा, वो भी हाथ जोड़ के ज़बरदस्ती रिक्वेस्ट करेगा कि प्लीज़ आप अपने पैसे ले लो। तो उसके लिए आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, ये है मंत्र। आपको बोलना है, जब भी बोलना है 21 बार बोलना है या फिर 108 बार बोलना है। तो मंत्र है wolf magic begin now. आप अपना कॉपी पेन ले लीजिए और इसे लिख लीजिए, आप याद कर लीजिएगा। आपको जब भी लगे कि मुझे इस मंत्र की ज़रूरत है तो ये मंत्र बोलिए और उस इंसान के लिए कभी आप गलत थॉट मत बैठाइए अपने मन में। उसके लिए जब भी सोचिए तो अच्छा सोचिए, ये मत सोचिए कि उसने मेरे पैसे ले लिए, बहुत बुरा इंसान है। सपोज़ that अगर उसके पास पैसे नहीं है, मजबूरी में नहीं लौटा रहा है, और अगर आप उसके लिए गलत गलत थॉट ले रहे हैं अपने मन में, तो ये चीज़ गलत होती है। इससे क्या होता है, आप कहीं ना कहीं इन सब चीज़ों को मैनिफेस्ट करने लगते हैं और फाइनली उस इंसान के पास जब पैसे आ जाते हैं फिर भी उसको लौटाने का मन नहीं करता है, क्योंकि तब तक आप इतना कुछ बोल चुके होते हैं उसको। तो इसलिए आप उस इंसान को ना फ़ोन करेंगे ना बोलेंगे पैसे देने के लिए। आप ये technique करेंगे, आप जब भी सोचेंगे कि वो आपका पैसे दे दे तो बस सबसे पहले अपने मन में विजुलाइज़ करना है कि उस इंसान ने आपको आपके पैसे सूद समेत वापस कर दिए हैं, उसके पास इतने अधिक पैसे हैं। आपको ये भी सोचना है, अगर वो इंसान गरीब हो, कोई मजबूरी हो, उसके पास पैसे ना हो, तो आपको उसके लिए भी पॉजिटिव ही सोचना है। तो आपको हमेशा ये सोचना है कि उसके पास इतने अधिक पैसे आ गए हैं कि वो ईज़िली मेरे पैसे रिटर्न कर सकता है और कर भी चुका है। और इस चीज़ इस चीज़ से हम दोनों के रिलेशन और भी स्ट्रांग हो गए हैं, बिलीव और भी बढ़ गया है। तो जितना अच्छा आप सोचेंगे उतना जल्दी ही ये चीज़ वर्क करेगा और बहुत ज़्यादा वर्क करता है। आप एक बार आजमा के देखिए, आपके पैसे इतने जल्दी मैजिकल तरीके से वापस आएंगे कि आप एक्सपेक्ट भी नहीं किए होंगे कि इतना जल्दी कुछ काम करता है। और प्लीज़ अगर वीडियो देखते हैं तो ये टैप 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 करके भगा भगा के बिल्कुल मत देखिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ज़रूरी इन्फॉर्मेशन होते हैं जो आप लोग सुनते नहीं हैं, आधा अधूरा ज्ञान लेते हैं, उसके बाद दोबारा से पूछते हैं इसी प्रॉब्लम के बारे में कि इसके लिए वीडियो बनाइए। तो एक ही चीज़ के लिए इंसान बार बार वीडियो तो बना नहीं सकता है। मैंने पहले भी बहुत सारे technique की वीडियो बनाई है, उससे भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती थी, बट आज रिक्वेस्ट आया था तो मैंने बना दिया। तो बस इतना ही कहूँगी कि ये technique करते टाइम आप फुल फेथ रखेंगे, पूरा बिलीफ रखेंगे और पूरी पॉजिटिविटी के साथ इस technique को करेंगे। कभी भी निगेटिव नहीं होना है। जितने टाइम तक ये technique आप कर रहे हैं उस इंसान के बारे में अच्छा सोचेंगे और दिन में कभी भी उसका ख्याल आता है तो सिर्फ उसके लिए अच्छा ही सोचेंगे, अच्छा ही बोलेंगे। कुछ उसको बोल भी रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं तो अच्छा बोलेंगे कि हाँ वो बहुत अच्छा इंसान है, वो मेरे पैसे वापस कर चुका है, ये आप अपने मन में सोचेंगे। अगर किसी से बात कर रहे हैं, वैसे तो आपको इस बारे में आप किसी से बात नहीं करनी है कि वो इंसान मेरा पैसा लिया वापस नहीं दे रहा है, लेकिन अगर ऐसा सिचुएशन आ जाता है कि आपको बात करनी ही है तो आप अच्छे वे में बात करेंगे, जैसे कि वो मेरे पैसे लौटा देगा, वो बहुत अच्छा इंसान है, उसके पास जब भी इतने पैसे होंगे कि वो मुझे लौटा पाए तो डेफिनेटली लौटा देगा। अब बात करते हैं सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट के बारे में। अगर आपको लगता है कि आप technique कर रहे हैं, दो दो चार दिन हो गए हैं, वैसे तो ये एक वीक के अंदर अपना रिज़ल्ट दिखा देता है, बट अगर आपके साथ ऐसा नहीं है, उसने आपके पैसे अभी तक नहीं लौटाए हैं और आपने ये technique करना शुरू कर दिया है, आप डन करने वाले हो, तो आप डेफिनेटली उससे बात कर सकते हैं। अगर घर नज़दीक है तो आप जाके उससे बातें कर लें, अगर दूर है आप कॉल पे बात करने जा रहे हैं तो फ़ोन पे भी बात कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप उसके घर जा रहे हैं तो भी जाने से पहले, अगर आप उसके पास फ़ोन करने वाले हैं तो भी फ़ोन करने से पहले, वैसे कोशिश करनी चाहिए कि आप उससे फेस टू फेस होकर पैसे मांगे, ताकि उसके फेस का एक्सप्रेशन देखें आप, आपको पता चले वो झूठ बोल रहा है सच बोल रहा है, और सामने से कोई जल्दी झूठ नहीं बोल पाता है। इसलिए आपको अगर घर नज़दीक है तो सामने से उससे बात करनी है। जाने से पहले आपको इस मंत्र की चैंटिंग 108 बार पूरे बिलीव के साथ कर लेनी है कि आप जाओगे और उधर से पैसा मिल चुका होगा। सो गाइज़, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर आप सक्सेस होते हो इस technique को करके तो प्लीज़ अपनी स्टोरी ज़रूर शेयर करना, और मेरी ये सारी videos अच्छी लगती हैं तो अपने सारे दोस्तों के पास, अपने रिलेशन वालों के पास शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो प्लीज़ ज़रूर से channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ नोटिफिकेशन आपको मिले। और बहुत जल्द मैं इंस्टा पे भी अपनी आईडी बनाने वाली हूँ, तो जब भी मैं इंस्टा पे आज आ रही हूँ तो मैं आप लोगों को अपनी आईडी शेयर कर दूँगी, आप वहाँ भी अपने क्वेश्चंस पूछ सकते हैं और वहाँ पे मैं उसका सोल्यूशन भी बताऊँगी। तो बाय बाय गाइस।